पिछले वीडियो में हमने शेप्स में जो पैटर्न होते हैं उनको देखा था। आज हम देखेंगे कि वो शेप्स के पैटर्न नंबर के पैटर्न से कैसे रिलेटेड होते हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहली बात करते हैं जो हमने रेगुलर शेप्स वाला भेजा था। अब रेगुलर क्या थे हमारे पास? ट्राइंगल था। ट्राइंगल में कितनी साइड्स होती हैं? थ्री। फिर हमने क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल में फोर, पेंटागन में फाइव, हेक्सागन में सिक्स, हेप्टागन में सेवन, ऑक्टागन में एट। इसी तरह हर शेप को मैं एक नंबर के साथ जोड़ पा रहा हूँ, तो शेप्स और नंबर्स आपस में रिलेटेड हैं। अब मैंने वर्ड लिया रेगुलर। रेगुलर का मतलब क्या होता है? ऐसे पॉलीगन जिसकी जो साइड्स होती हैं उनकी लेंथ इक्वल रहती है, बराबर रहती है, और उनके जो एंगल्स होते हैं वो भी हमेशा एक जैसे बराबर रहते हैं। उसके बाद अब आगे इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं इसके रिलेटेड। आपको क्या करना है, आपको जो भी साइड्स काउंट करनी है, जो भी रेगुलर पॉलीगन ऊपर दिए गए हैं उनकी, और देखना है कि क्या कोई नंबर सीक्वेंस है। फिर आपको करना है उनके कॉर्नर्स काउंट करने की कोने कितने हैं, और उसमें फिर देखना है कि क्या वहाँ पर भी कोई नंबर है और क्या सेम है क्या या अलग है कुछ। उसके बाद आपको क्या करना है, कंप्लीट ग्राफ वाला जो था सेकंड वाला डायग्राम, उसमें आपको जो पिछली वीडियो में हमने देखा था उसमें आपको नंबर ऑफ लाइंस काउंट करने हैं, वन बाय वन कितने लाइंस बन रहे हैं। आगे चलते हैं। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको करना है जो स्क्वायर है, स्टेक्ड स्क्वायर वाला हमने पिछले वीडियो में देखा था, उसको आप फिर से देखिए और उसमें आपको बताना है कि कितने छोटे-छोटे स्क्वायर्स उसके अंदर बन रहे हैं। मैंने पिछले वीडियो में बनाया था, आप खुद से ट्राई कीजिएगा। फिर आगे आते हैं, स्टेक ट्रायंगल वाले में भी आपको क्या करना है, काउंट करने हैं कि कितने ट्रायंगल्स बने हैं। इसका जवाब भी मैंने पिछले वीडियो में दिया था। आगे अब फिर हमने एक लास्ट शेप भी पिछले वीडियो में पढ़ी थी, कॉन्च स्नोफ्लेक्स, उसमें भी आपको बताना है कि कितने सारे हमारे पास में छोटे-छोटे साइड्स हैं, वो आपको टोटल कितने लाइन सेगमेंट्स हैं हर शेप में, वो आपको काउंट करने की कोशिश करनी है। आज के लिए इतना ही, thank you.